दोस्तों नमस्कार, मैं आशीष कुमार वर्मा अपने YouTube channel Ashish LLB में आप सब लोगों को बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम यहां पे बात करने वाले हैं pnb bank के बारे में। जैसे कि दोस्तों आप लोग जानते हैं कि अगर आप लोग pnb bank के यूजर हैं तो अगर आप लोग वहां पे नेट बैंकिंग को यूज कर रहे हैं और यहां पे काफ़ी समय के बाद नेट बैंकिंग यूज करना चाहते हैं, उसका अगर आप लोग आईडी पासवर्ड भूल गए हैं तो अगर आप लोग ब्रांच नहीं जाना चाहते हैं तो घर बैठे अपने आईडी पासवर्ड को कैसे रिकवर कर सकते हैं। तो इस वीडियो में जो हम आज प्रोसेस दिखाएंगे उसमें आप लोगों को मात्र दो मिनट के अंदर घर बैठे प्रोसेस दिखाने वाले हैं कि आप लोग तुरंत यूजर आईडी को रिकवर कर सकते हैं, उसके बाद पासवर्ड को रिकवर कर सकते हैं और आप लोग अपनी नेट बैंकिंग को यूज कर सकते हैं। शुरू करने से पहले आप लोगों से यहीं पे एक छोटा सा निवेदन करना चाहेंगे, अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो देखने को मिल सके। ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो शुरू कर लेता हूं। दोस्तों आप लोगों को अपना गूगल क्रोम ओपन करना है। गूगल क्रोम ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को इस साइट को सर्च करना है net P N B dot com. इस साइट का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया जाएगा, जहां पे क्लिक करके डायरेक्ट इस पेज पे विजिट कर सकते हैं। यहां पे आने के बाद अब आप लोगों को देखने को मिलेगा रिटेलर इंटरनेट बैंकिंग। यहाँ पे आप लोग कॉर्नर में देख पा रहे होंगे, यहाँ पे रिटेलर इंटरनेट बैंकिंग के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अब आप लोगों से यूजर नेम यहाँ पे आप लोगों को पूछा जाएगा, यूजर आईडी। अब यहाँ पे आप लोगों के पास यूजर आईडी नहीं है, भूल चुके हैं, उसके लिए यहाँ पे आप लोग नीचे देखेंगे नाउ योर यूजर आईडी, तो इस पे, पे आप लोगों को क्या करना है, नाउ योर यूजर आईडी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे नाउ यूजर आईडी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आप लोगों को सबसे पहले क्या करना है, आपको अपना अकाउंट नंबर डाल लेना है। अकाउंट नंबर डाल लेने के बाद यहाँ पे आप लोगों को डेट ऑफ बर्थ अपनी फिल कर लेनी है, और या डेट ऑफ बर्थ नहीं डालना चाहते तो यहाँ पे आप लोग पिन नंबर भी यहाँ पे आप लोग फिल कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे पिन नंबर डालेंगे, उसके बाद यहाँ पे वेरीफाई के ऑप्शन पे आप लोगों को जो है क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे आप लोग वेरीफाई करेंगे तो वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे आप लोगों का आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दिखाया जाएगा। यहाँ पे आप लोगों के पास वन टाइम पासवर्ड भेजा गया है, वो वन टाइम पासवर्ड यहाँ पे आप लोग डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप लोग कंटिन्यू करेंगे। अगर आप लोगों को पासवर्ड नहीं मिलता तो ये टाइमिंग यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं, ये टाइमिंग एक्सपायर होने के बाद यहाँ पे रिसेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करके पुनः से ओटीपी मंगा सकते हैं। तो यहाँ पे हम ओटीपी डालेंगे, उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे जैसे ही मैंने ओटीपी डाल के सबमिट किया तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमारा जो है आईडी पासवर्ड जो आईडी यहाँ पे आप लोगों के सामने देखने को मिल जाती है। यहाँ पे देखेंगे your user ID is internet banking, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। इसको यहाँ पे आप लोग नोट कर लेंगे, तो हम इसको यहाँ पे नोट कर लेंगे। उसके बाद गो टू लॉगिन पेज पे क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ गो टू लॉगिन पे क्लिक किया, यहाँ पे अब आप लोगों को क्या करना है, जो यूजर आईडी थी वो यूजर आईडी डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप लोग कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करें। जैसे यहाँ पे कंटिन्यू किया आप पासवर्ड, तो यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे आप, आप लोगों को पासवर्ड डालना है। तो पासवर्ड यहाँ पे हमारे पास है नहीं, तो इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे आप लोग नीचे देख सकते हैं फॉरगेट पासवर्ड। तो यहाँ पे आप लोगों को जो फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
उसके बाद अभी यहाँ पे आप लोगों से दो डिटेल्स पूछी जा रही है। यहाँ पे आप लोगों के सामने आ गया है password reset using debit card के माध्यम से या password reset using Aadhaar OTP। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यूजिंग डेबिट कार्ड के माध्यम से करने वाले हैं। आप लोग इसमें से कोई भी ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हमने पहला जो है यूजिंग डेबिट कार्ड को सिलेक्ट किया। अब यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, ऑप्शन आ गए हैं। यहाँ पे अब आप लोगों को सबसे पहले अपना यूजर आईडी डाल देनी है, उसके बाद पुनः से डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है, या यहाँ पे आप लोग पिन नंबर भी फिल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप लोग सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे हमने सबमिट किया, अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं पुनः से मेरे मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजी जाएगी। यहाँ पे देखेंगे वन टाइम पासवर्ड, तो यहाँ पे हमको वन टाइम पासवर्ड पुनः से डाल लेना है। अगर आप लोगों के पास यहाँ पे नहीं पहुँचता है तो रिसेंट ओटीपी के ऑप्शन पे भी क्लिक कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे, अब यहाँ पे आप लोगों से पुनः से अकाउंट नंबर आपका पूछा जाएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, अकाउंट नंबर डालेंगे और वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे हमने अकाउंट नंबर डाल के वेरीफाई किया, अब यहाँ पे आप लोगों से पूछा जा रहा है डेबिट कार्ड नंबर। यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, इस ऑप्शन वाले ऐप में आप लोगों को डेबिट कार्ड नंबर डाल देना है। यहाँ पे आप लोगों को पुनः से अपना अकाउंट नंबर डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों की जो भी एटीएम पिन है, जब आप लोग पैसा निकालने एटीएम से जाते हैं वो पिन यहाँ पे दर्ज करेंगे और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे हमने यहाँ पे कंटिन्यू किया तो कंटिन्यू कर लेने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यूजर एक्सेस कंटिन्यू, तो यहाँ पे आप लोगों को यूजर आईडी दिखाई जाएगी। यहाँ पे आप देखेंगे सेट इंटरनेट लॉगिन पासवर्ड, उसके बाद यहाँ पे सेट ट्रांजैक्शन पासवर्ड। अब यहाँ पे दो पासवर्ड हैं, याद रखना है आप लोगों को दोनों पासवर्ड क्या है अलग अलग बनाने, कैसे बनाने यहाँ पे आप लोग नीचे बताए गए हैं। यहाँ पे आठ करेक्टर में होना चाहिए, अल्फ़ाबेट होना चाहिए, स्पेशल करेक्टर होना चाहिए और नंबरिंग भी होनी चाहिए। तो यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे आप लोग देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से यहाँ पे बनाना है। तो यहाँ पे आप लोगों को सबसे पहले सबसे पहले यहाँ पे हम आप लोगों को पासवर्ड बनाएंगे, वही आप लोगों को रिपीट पासवर्ड बना लेना है। जैसे यहाँ पे करेंगे उसके बाद यहाँ पे आप, आप लोगों को देख सकते हैं हमने पासवर्ड दोनों डाल लिए हैं। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। पे आप लोगों ने कंटिन्यू किया तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मेरा पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट हो चुका है, लिख सकते हैं पासवर्ड चेंज सक्सेसफुल। तो यहाँ पे हमारा पासवर्ड इस प्रकार से चेंज कर दिया गया है। अब आप लोग भी इसी प्रकार से यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप लोग अपने मेन पेज पे आएंगे, यहाँ पे आप लोग यूजर आईडी और पासवर्ड डाल के यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। I hope दोस्तों आप लोगों को जानकारी सही लगी होगी। जानकारी सही लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो देखने को मिल सके। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।